स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। रोज़ाना इस टाइम पर हम Rajasthan police का एक model paper कवर करते हैं। तो आज भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चंस कवर करेंगे, तो पूरा वीडियो देखना है और लास्ट में आपका स्कोर बताना है कि कितने क्वेश्चंस है वो आपने सही किए हैं। इस तरह के रोजाना अगर आपको टेस्ट लेने हैं तो इस बटन पे ओके कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे ओके कर देना ताकि आने वाले जो वीडियोज़ होंगे उनका मैसेज नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और रिवीजन करने के लिए अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो ये लिंक है, यहाँ से आप Prahlad Saran के नाम से सर्च कर सकते हो और ये इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ पर भी आप ज्वाइन कर सकते हो ताकि नई नई अपडेट है वो आपको मिलती रहेगी, राइट। तो चलिए करते हैं शुरुआत क्वेश्चन नंबर एक से। फटाफट एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो, और लास्ट में स्कोर जरूर बता के जाना है कि हर पार्ट के जो क्वेश्चन है वो कवर करेंगे। इसमें किस नदी को भारत में राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है ये, तो गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी का दर्जा है वो गंगा नदी को, तो एक नंबर आपका राइट आंसर है। दूसरा है कि दुनिया भर में किस तिथि को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है? विश्व कैंसर दिवस तो मनाते हैं, ये मनाते हैं चार फरवरी को, तो चार फरवरी को मनाया जाता है, तीन आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका है कि वहाबी आंदोलन जो हुआ था, वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र कौन सा था? वहाबी आंदोलन हुआ कहाँ पर था? तो ये पटना में हुआ था, पटना बिहार, तो राइट आंसर आपका चार नंबर। नेक्स्ट आपका है कि सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक का नाम बताना है, किसने लिखी थी? सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक है वो है दयानंद सरस्वती जी की है। आपको ये बताना है कि दयानंद सरस्वती राजस्थान में सबसे पहले कौन सी रियासत में आए थे और इनकी मृत्यु किस रियासत में हुई थी और इनको जो जहर दिया गया था वो किस रियासत के किस शासक के शासनकाल में। तो तीन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं आप लोगों को। अगला है कि किस एकमात्र उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुई थी? उपराष्ट्रपति की मृत्यु बतानी है और ये कृष्णकांत जी, कृष्णकांत जी दो नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि किस राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय दूसरे चक्कर की मतगणना करनी पड़ी थी? और ये हुई थी वीवी गिरी जी के टाइम पर है वो दूसरे चक्कर की मतगणना हुई थी, तो एक नंबर आपका राइट आंसर। अगला है कि कावेरी नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? कावेरी नदी के तट पर आता है वो आता है तिरुचिरापल्ली, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका चार नंबर। नेक्स्ट आपका है कि ऐसे प्रथम प्रधानमंत्री जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था और अविश्वास प्रस्ताव है वो पहली बार, ठीक है, किसके, जवाहरलाल नेहरू जी टाइम पर, तो राइट आंसर आपका ए दो नंबर हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। चलिए प्रस्ताव जो है प्रस्ताव लाया गया था ना कि पास हुआ था, तो कंफ्यूज मत हो जाना इस चीज़ को लेकर। नेक्स्ट आपका ये है कि कौन से शोषक धुलाई में काम आता है, इनमें से कौन है वो शोषक धुलाई में काम आता है? तो आता है नाइट्रोबेजिन, नाइट्रोबेजिन, तो दो नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि कारगिल विजय दिवस जो है वो कब मनाते हैं? कारगिल विजय दिवस जो मनाया जाता है ये मनाते हैं छब्बीस जुलाई को, छब्बीस जुलाई यानी दो तीन नंबर आपका राइट आंसर है।
नेक्स्ट है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत और इसके पड़ोसी देशों में कुष्ठ और कालाजार जैसी बीमारियों को कब तक खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है? और ये लक्ष्य 2020 तक रखा गया था, तो राइट आंसर आपका दो नंबर। नेक्स्ट आपका है कि सरिस्का पक्षी विहार है वो कहाँ पर है? सरिस्का पक्षी विहार जो आता है ये राजस्थान में आता है। सरिस्का पक्षी विहार राजस्थान, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर। नेक्स्ट आपका है कि नारियल में खाने योग्य भाग जो होता है, नारियल का जो खाने योग्य भाग जो होता है वो कौन सा होता है? ये होता है भ्रूणपोष और भ्रूण, यानी राइट आंसर आपका चार नंबर। नेक्स्ट आपका है कि जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर आता है? मृत सागर आता है, यानी एक नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? शिवाजी का राज्याभिषेक किया गया था रायगढ़ में किया गया था, रायगढ़ में, एक नंबर आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है कि सोना निम्नलिखित में से किस में घुल जाता है? सोना, और ये घुलता है सांद्र नाइट्रिक अम्ल में, सांद्र नाइट्रिक अम्ल एक आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि न्याय दर्शन को प्रचारित है वो किसने किया था? न्याय दर्शन, न्याय दर्शन है गौतम जी का, गौतम जी ने, तो एक आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि होन्शू एवं होक्काइडो द्वीपों का संबंध है वो किस देश से है? ये दोनों ही द्वीप जो आते हैं ये जापान के हैं, यानी तीन नंबर आपका राइट आंसर। चलिए, जल से बाहर निकालने पर मछलियां है वो मर जाती है, क्यों मर जाती है, इसका रीजन क्या है? क्योंकि वो सांस नहीं ले पाती, सिंपल सा आंसर चार नंबर। नेक्स्ट है कि परमाणु क्रमांक है वो किसको कहा जाता है? परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक यानी नाभिक में जो प्रोटॉनों की संख्या होती है, नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को, तो राइट आंसर आपका चार नंबर। नेक्स्ट आपका है कि जावर और रामपुर आगूचा खनन क्षेत्र है वो किस खनिज क्षेत्र से संबंधित है? जावर और रामपुर आगूचा से नॉर्मली सीसा जस्ता जुड़वा खनिज निकाला जाता है, यानी चार आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि बी एस फोर का संबंध है वो किस क्षेत्र से? बी एस फोर ये वाहन उद्योग से संबंधित है, दो आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास है वो किस संस्था ने किया था? परम सुपर कंप्यूटर का विकास जो किया था ये किया गया था सी डैक के द्वारा, तो राइट आंसर आपका तीन नंबर। नेक्स्ट है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी? नौवीं अनुसूची जो जोड़ी गई थी ये पहले संविधान संशोधन के तहत हुई थी। अब नौवीं अनुसूची का संबंध किससे है ये आप कमेंट करके बताएंगे। अगला है कि तंग मोरखा गोरबंद और पिलान जो है इसका संबंध किससे है? ये है ऊंट की सजावट की वस्तुएं हैं, यानी चार आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि श्यामपुरा नहर और बटा नहर जो है वो किस झील से निकलती हैं दोनों? और ये निकलती है जयसमंद झील से, दो नंबर आपका सही है। सत्ताईस है कि लांगुरिया गीत का संबंध है वो किस लोक देवी से है? लांगुरिया गीत केला लोक देवी जो कि करौली में मंदिर है इनका, करौली में, करौली के यादव वंश की कुलदेवी है। लांगुरिया नृत्य भी होता है, लांगुरिया गीत भी होता है।
राजस्थान में इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र कहाँ पर है? इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र आता है कोटा जिले में, तीन आपका सही। नेक्स्ट है कि कनाना स्थान जो है वो किस नृत्य का स्थान है? कनाना ये गेर नृत्य के लिए, गेर नृत्य चार आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि करौली प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में हुई थी, किसके द्वारा की गई थी? त्रिलोक चंद्र माथुर जी ने की थी, त्रिलोक चंद्र माथुर जी ने, चार आपका सही है। नेक्स्ट है कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार, ये किस दुर्ग के शासक के बारे में कहा जाता है? तो रणथंभौर के हमीरदेव चौहान जो थे उनके बारे में कहते हैं, दो आपका राइट आंसर। बत्तीस है कि गोयलो क्या है? गोयलो किसको कहा जाता है? ये नॉर्मली गेहूं का पौधे के साथ उत्पन्न होने वाले जो एक प्रकार की जो वनस्पति घास जो होती है नॉर्मली उसको गोयलो कह देते हैं, तो राइट आंसर आपका चार नंबर। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा आखेड़ निषेध क्षेत्र जो है ये कौन सा आता है? और ये आता है संसद कोटसर जो है, यानी चार आपका सही आंसर। चौथे है कि अरावली श्रेणी की दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताना है। गुरु शिखर के बाद में दूसरी आती है शेर ऊंची चोटी आती है, तो राइट आंसर तीन नंबर। अगला है कि रणथंभौर टाइगर प्रोजेक्ट कार्यक्रम की जो शुरुआत हुई थी ये कौन से वर्ष में हुई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर के दौरान। छत्तीस आपका है कि मुसलमानों के किस त्यौहार के दिन ताजिए निकाले जाते हैं? और ताजिए निकलते हैं मुहर्रम के टाइम पर, तो मुहर्रम पर एक नंबर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि पाणत किसको कहते हैं? पाणत किसको कहा जाता है? तो पाणत नॉर्मली कहते हैं फसल की जो सिंचाई करने की क्रिया होती है वो कहलाती है, तीन आपका सही है। नेक्स्ट है कि पंचायत समिति और जिला परिषद का जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्ष का होता है? कार्यकाल पाँच वर्ष का, यानी दो आपका राइट आंसर। और नेक्स्ट है कि राजस्थान पुलिस के ध्वज में क्या अंकित है? और ये तो आपको पता होना ही चाहिए, तो वहाँ पर अशोक स्तंभ है, अशोक स्तंभ आता है, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। नेक्स्ट है कि नोटों की छपाई में काम आने वाली स्याही का कारखाना कहाँ पर स्थित है? ठीक है, नोटों की छपाई में काम आने वाला, तो ये राइट आंसर आपका जाएगा भिवाड़ी में है, भिवाड़ी में, तो राइट आंसर आपका दो नंबर हो जाएगा सही आंसर। चलिए अगला है कि राजस्थान कृषि निर्माण अवार्ड किस फसल के उत्पादन में दिया जाता है? राजस्थान कृषि कर्मण अवार्ड जो दिया जाता है ये किस फसल के उत्पादन में देते हैं? गेहूं के उत्पादन में, यानी राइट आंसर आपका एक नंबर। नेक्स्ट आके राजस्थान का गांधी किसको कहा जाता है? राजस्थान का गांधी किसको कह देते हैं? गोकुल भाई भट्ट को कह देते हैं, गोकुल भट्ट, यानी एक नंबर आपका सही है। तियालीस है कि हनुमानगढ़ जिले में गोगामेड़ी के स्थान पर लोक देवता का मेला बढ़ता है। गोगामेड़ी जो है वहाँ पर मेला किसका बढ़ता है? गोगोजी का बढ़ता है, गोगोजी का, एक आपका राइट आंसर। चौवालीस आपका है कि मानसागर झील जो है ये कहाँ पर है? मानसागर झील आती है आमेर के पास में, जयपुर में है, आमेर के पास में, चार आपका राइट आंसर। पैंतालीस है शीतला माता का मेला कहाँ पर बढ़ता है? शीतला माता का मेला कहाँ पर बढ़ता है? तो मंदिर चाकसू में है, चाकसू जयपुर में है, तो चाकसू में ही बढ़ता है, तो राइट आंसर आपका दो नंबर।
नेक्स्ट है कि वह प्रसिद्ध राजपूत राजा कौन है जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का जीर्णोद्धार और निर्माण करवाया था? और सर्वाधिक दुर्गों का निर्माण किसने करवाया था? महाराणा कुंभा ने करवाया था। तो दो आपका राइट आंसर। सैंतालीस है, सोलहवीं लोकसभा में राजस्थान में कांग्रेस पार्टी की कितनी सीटें थी? सोलहवीं लोकसभा में कितनी थी? ठीक है, लोकसभा में जीरो थी उस टाइम पर, तो कोई थी नहीं, तो जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नौ ग्रहों का मंदिर है वो कहाँ पर है? नौ ग्रहों का मंदिर ये आता है किशनगढ़ में। किशनगढ़ कहाँ पर है? अजमेर जिले में है। फोर्टी नाइन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल साक्षरता प्रतिशत जो है वो कितना है? और वो आपका आता है छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत, छियासठ पॉइंट दस, तो दो आपका राइट आंसर। और पचास है कि विधानसभा के दो सत्रों के मध्य कितना अंतराल होना चाहिए, टाइमिंग कितनी होनी चाहिए? तो छः महीने की होनी चाहिए, साल में दो बार, तो छः महीने से ज़्यादा टाइमिंग नहीं होनी चाहिए। तो राइट आंसर आपका चार नंबर। तो ये थे पचास क्वेश्चंस। और किसी भी क्वेश्चन को लेकर अगर आपका कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछ लेना अगर किसी क्वेश्चन को। और जहाँ तक मुझे लगता है आपको Rajasthan police के ध्वज वाले में डाउट होगा या फिर प्रधानमंत्री वाले क्वेश्चन में डाउट होगा, तो आप जो भी डाउट होता है तो आप पूछ लेना कमेंट करके, कोई बात नहीं है। और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और कोई भी अगर आपको अच्छा लगता है तो अपने आपके पास कोई भी अगर कोई group है तो वहाँ पर भी आप शेयर कर सकते हैं। टेलीग्राम से इसकी पीडीएफ लेनी है और इंस्टाग्राम फेसबुक पेज भी है तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर लेना, ताकि नई नई अपडेट है जो आपको मिलती रहेगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं, थैंक यू.